Don't underestimate the power of a television की बहू जी हाँ, ये अच्छे अच्छो को पिछाड देती है अब तेरी मेरी डोरिया में साइबा को ही देख लीजे साइबा ने दिया था 7 दिन का चालेंज अंगद को 7 दिन में जी हाँ, उस लड़के को सामने लाकर खड़ा कर दूँगी जिसके साथ सीरत भागी थी, देन छोड़िये, घंटों में पता लगा लिया साइबा ने जी हाँ, उस लड़के का, लेकिन चंता मत कीजे, अभी तो मोमेंटम बिल्ड़ अप होगा क्योंकि टेलेविशन की बहुएं यूँ ही सारी सिचुएशन क्लियर कर दे, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, कुछ बाते दवा कर भी तो रखनी होती है हिवादी के मताबिक देखिये साहिवा आ गई है, अपने माईके में इस बात का पता लगाने के लिए के आखिर सीरत किस लड़के के साथ भागी थी उसे वैसे कुछ-कुछ तो पता चला है गैरी के बारे में, वो यहाँ पर केवल सीरत से कनफर्म करने आई है अब वो सीरत से बात करे, उससे पहले सीरत का फोन उसे मिल गया और देखिए उसका शक कैसे यकीन में बदल गया तब जब सीरत के फोन पर गैरी का फोन आया और वो सीरत से बाते करने लगा इदर साहिबा, जब सीरत के फोन से सब सुन रही है तब अंगत की भी नजर उस पर पड़ी वैसे अभी इस बात का खुलासा नहीं होगा सीरत का चेहरा देखिए कितना उत्रा हुआ है वो कोशिश कर रही है अपने घरवालों के दिल में एक बार फिर से जगे बनाने की सीरत को अभी पता नहीं चला है इस साहिबा के बारे में लेकिन अब साहिबा जैसी है वो तो हम सब जानते हैं उसे घुमा फिरा कर बाते करने की आदत तो है नहीं वो स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करती है फिर सामने वाले को सही लगे या गलत इस से उसे कोई फर्ट नहीं पड़ता है अगर वो लड़का तुम्हारा ही कोई करीबी हुआ तो तुम्हारा ही कोई जानने वाला तुम्हारी फैमिली का कोई मेंबर हुआ तो अब जासोसी के साहिबा के ये दिन बड़े ही मज़ेदार होने वाले हैं एबीपी न्यूज रिपोर्ट एबीपी न्यूज आपको रखे आगे